असलाम होलेकूम, वेलकम बैक टो चैनल, कुक विद फेम चिकन बिरियानी, डेलिशियस चिकन बिरियानी बनाने का इससे बेस्ट और आसान और सिंपल तरीका आपने देखा नहीं होगा बस मुझे step by step follow करते चाहिए, मज़ेदार बिरियानी बनके ready हो जाएगी बैशलर्स और बिगिनर्स भी ट्राइ कर सकते हैं, अब बिरियानी बनाना बच्चों का खेल हो गया है वीडियो आखिर तक देखिए यह बहुत ही आसान सी चिकन बिरियानी बनाने के लिए हमें चाहिए एक किलो चिकन चिकन के पीसे मीडियम से थोड़े बड़े साइज में cut कर लें अब next हम इसमें थोड़े से ingredients दाल के इसे marinate कर लेते हैं इस तरह से बिना marinate किये भी चिकन बिरियानी या मटन बिरियानी बना सकते हैं लेकिन marinate करने से चिकन के पीसे में एक्स्ट्रा बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है तो सबसे पहले हम इसमें दालते हैं चार टेबल स्पून अध्रक लेसुन का पेस्ट फ्रेश दालिए दो टीस्पून नमत दालिए धनिया पाउडर एक टेबल स्पून याने तीन टीस्पून भरके दो बड़े साइस के निंगु का रस तीन टेबल स्पून हो गए दो टीस्पुन भरके गरम मसाला पाउडर, आप चाहें तो बिरियानी मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं लाल मिच पाउडर तीन टीस्पुन, हल्दी एक टीस्पुन, जीरा पाउडर एक टीस्पुन, आखिर में इसमें दही डाल देते हैं 250-250 ग्रैम याने 250 ग्रैम बस इतने ही इंग्रेडियंस चाहिए है में spans with इसघं़ 현 क्या मिक्स करें चिकन के साथ तो सभी इंग्रिडियंस अच्छे से मिक्स हो चुकिए हैं इसके ऊपर ली बन कर और इसे एक घंटे के लिए रख दें मैरिनेट होने के लिए आप चाहे तो पुई रात इसे रेफ्रीजरेटर में रखें दूसरे दिन भी बिरियानी बना सकते हैं हमें एक किलो बास्मती चावल तीन से चार वार पानी से अच्छे से धोके इसे पानी में भीगने रखना है एक घंटा या आदे घंटे के लिए यह बास्मती चावल का ब्रैंड नेम तो मेरे सभी सब्सक्राइबर्स को मालूम है अगर आप नए हैं तो कॉमेंट में पूछि अच्छे से गरम करने तो पेल अच्छे से गरम होने के बाद हम इसमें थोड़े से स्पाइस दाल देते हैं शाजीरा एक टीजपुन दाल चिनी के दो से तीन पीसस इससाइस के दीखिए हरी लाइची तीन चकल फुल एक या दो एक जावित्री का पीस चार से पांच लोग तेल गरम हो चुका है स्पाइस दाल दें हाई फ्लेम पे इसे 15 से 20 सकेंड के लिए सॉटे कर लें नेक्स इसमें बारीक कटी ही प्यास दाल दें चार बड़े साइस थी और इसका वज़न तीन सो ग्राम है अगर आपके पास जावित्री चक्री कुल ना हो तो कोई प्रॉब प्यास कर नेकरे घखी जाए इतना काफी है निकाल के रख लेते हैं इसमें मैणिक क्या है चिकन डाले के बाद हाइफ लें पर फिर से चिकन को हमें प्यास के सांड बहुत अच्छे से पतान से अच्छे क्लर के लिए हम इसमें थोड़ी सी कश्मीरी लाल-मीट पाउडर द जाल देते हैं एक या दो टीस्पुल कलर अच्छा आएगा इसमें तीखापन बहुत कम होता है अगर आपके पास ना हो तो स्किप कर दें कोई प्रॉब्लम नहीं जरूरी नहीं है देखें अभी से कलर इतना अच्छा आ गया है चिकन को हम आइसे ही चार से पांच मिनिट के चिकन को अच्छे से पकाने के पाद हम इसमें टामाटर दाल देते हैं तीन बड़े साइस के टामाटर वजन 200 ग्राम है अगर आपको बिर्यानी में टामाटर नहीं पसंद ना दालें दालने से टेस्ट और ज्यादा इन्हांस हो जाता है इस तरह से कट करने से टामाटर बह बूनते जाएं टामाटर साफ्ट होने तक इसी दावरान चिकन भी अच्छे से गल जाता है हमें चिकन को 80-90 परसेंट तक गलाना है जो 10-15 परसेंट है दम में गल जाएगा चावल के साथ टामाटर अच्छे से गल चुके हैं इसमें 4-5 हरीमिर्ज दाल दे इस तरह से पानिया और पुदिने के पत्ते हैं इसकर लें फिर से पकाते जाएं इसे पानी दाले की ज़रूरत नहीं है यह आराम से घल जाएगा दहीं के पानी में ही फ्लेम को लो पे रख दे थोड़ी देर के लिए 10 मिनिट के लिए चिकन अलमोस्ट 80-90% गल चुका है इसे हम थोड़ा सा ड्राई कर लेते हैं यह जो ऊपर आइल आता है इसमें यह हम थोड़ा सा निकाल लेते हैं बाद में हम इसे चावल में दालेंगे नमक हमने मैरनेट करते हैं अब दाला था बस थोड़ा दालेंगे चिकन हमारा अच्छे से जाने 80-90% तक तो गल चुका है इसके लिए मुझे बस एक दफ से 12 मिनित ही लगे यह ग्रेवी हम इस तरह से थोड़ी से रहने देते हैं तभी चामल में अच्छा टेस्ट आता है अब नेक्स टेक वेजल में दो से अड़ाई लीटर पानी बॉइल होने के लिए रख दें फ्लेम को हई पर रखिए इसमें तीन तेश पता दाल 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 चीनी एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर थोड़े से धनिया और पुदीने के पते नमक छे से साथ टीस्पून भरके दालिए निक्स कर दें पानी हमारा अच्छे से उबल रहा है इसे ऐसे ही दो से तीन मिनिट के लिए हाई फ्लेम पे उबल ले दें ताकि जो स्पाइस के खुश्बू है पानी में एंटर हो जाए दो से तीन मिनिट के बाद चामल दाल ने के बाद फिर से एक बार मिक्स कर लें स्पून ज्यादा मत दाल लिए चामल हमें अब 80-90% तक बॉल करना है इसके लिए 5-6 मिनिट लगेंगे चिकन के ऊपर फ्राई कीवी प्यास दाल दे जो हमने निकाल के रखी थी धनिया और पुदिने के पत्ते भी यह तेज पत्ता हम अब निकाल देते हैं अच्छा नहीं लगता जब बिरियानी में खाते बक्ता आएगा तो दाल चीनी भी निकाल दे पाइसस की खुश्बू तो पानी में आ चुकी है इसलिए मैं निकाल रही हूं चामल दे की अच्छे से बाई हो रहे हैं पांच से च्छे मिनिट हो चुके हैं चामल हम अब चिकन में दाल देते हैं आप चाहें तो चिकन के लेयर्स भी बना सकते हैं लेकिन मैं इसे बहुत सिंप्लिफाइड वर्शन में बता रही हूं इसलिए इसे डिरेक्ट डाल दें आधा कब दूद में तीन से चार चुट की येलो फूट कलर मिक्स कर लें इस तरह से इसे डाल दें या आप औरेंज कलर के इस्तेमाल कर सकते हैं या रेड आपकी मर्जी तेल डाल दें थोड़ा सा घी डाल दें 2-3 केबल स्पूल आप चाहें थे इसमें धनिया पुदिने के बद ते फ्राई की भी प्यास भी दाल सकते हैं लेकिन मैं सर्व करते बद दालने वाली हूं अभी नहीं तब और अच्छी दुज़बर आएगी और प्यास भी क्रिस्पी रहती है इसे कवर कर दें एक अलिमि हबे नेक्स्ट हम एक पुराना अभा है फ्लेम पे गरम कर लेते हैं इसे के ऊपर वैजल रखके हम बिरियानी दम देंगे इस तरह करने से बिरियानी वैजल में नीचे नहीं जलेगी अगर यह तरह से पुराना तवा ना हो तो जो बिरियानी का वैजल है वो थिक बॉटं ले लें तवे के ऊपर वेजल हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनिट के लिए रखिए दो से तीन मिनिट के बार फ्लेम को लो पे कर दें बीस मिनिट के लिए पचीस मिनिट के लिए बहुत अच्छे से दम हो जाएगी हमारी बिर्यानी दो मिनिट हो चुके हैं अब मैं फ्लेम लो पे रख देती हूं 20-25 मिनिट के लिए दम के दोरान वेजल का पुजिशन बदलते रहिए था कि ये इवेनली दम हो 15-20 मिनिट हो चुके हैं चलिए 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 तो परफेक्ट चिकन बिरियानी वो भी इजी मेधर में बनके रेडी है आप इसे जरूर ट्राइ करें कॉमेंट में बताएं सिंपल बिरियानी की रेसिपी आपको कैसे लगी लाइक करें वीडियो पासना आए तो और इस वीडियो के लिंक को शेर करना ना भूले फैमिली और फ्रेंज के साथ चैनल कुप विद फेम भी सब्सक्राइब कर लें अगर आप पहली बार आए हैं त आपको